कोरोना वायरस संक्रमण का होना आसान है। यदि अनियंत्रित छोड़ दिया जाता है तो COVID-19 आबादी में तेज़ी से फैल सकता है। Contact tracing उन लोगों की पहचान करती है जो किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए हों। यह उन संपर्कों को वायरस फैलाने से रोकने में मदद करता है। COVID-19 से संक्रमित व्यक्ति रोग के किसी भी लक्षण को दिखाने से दो दिन पहले ही अन्य लोगों को बीमारी फैला सकता है और किसी भी लक्षण दिखने के 14 दिनों तक संक्रामक रह सकता है। कुछ लोगों में कोई लक्षण नहीं दिखते हैं, लेकिन फिर भी उसी अवधि में वे संक्रामक हो सकते हैं। सुशीला एक संपर्क ट्रेसर है। वह अपने स्थानीय स्वास्थ्य प्राधिकरण द्वारा प्रशिक्षित की गई है। वह COVID-19 के पुष्ट केसों का साक्षात्कार करती है। वह हमेशा उपयुक्त व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पहनती है और शारीरिक दूरी बनाए रखती है। रोगी जब संक्रामक हो, तब उनके साथ जो भी संपर्क में आए हों, वह उन सभी के संपर्क विवरण लेती है। निकट संपर्क वह होता है जो संक्रमित व्यक्ति से दो मीटर की दूरी के अंदर 15 मिनट या उससे अधिक समय तक साथ रहा हो। फिर सुशीला प्रत्येक व्यक्ति से फोन से या व्यक्तिगत रूप से यह बताने के लिए संपर्क करती है कि वे COVID-19 से संक्रमित हुए हो सकते हैं। वह उन्हें बताती है कि संक्रमित होने की स्थिति में बीमारी के प्रसार को रोकने के लिए उन्हें 14 दिन के लिए सेल्फ क्वारंटीन करने की आवश्यकता होगी। रोगी की गोपनीयता की सुरक्षा के लिए और अपने समुदाय के भीतर किसी भी भेदभाव से बचाने के लिए सुशीला उस संपर्क को पुष्ट या संभावित केस की पहचान के बारे में नहीं बताती है, जिसके साथ वे संपर्क में आए थे। सुशीला उस संपर्क को COVID-19 के किसी भी लक्षण के दिखाई देने की अवस्था में अपने स्थानीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के संपर्क में रहने और उनके निर्देशों का पालन करने के लिए कहती है। सामान्य लक्षणों में शामिल है बुखार या उच्च तापमान, लगातार सूखी खांसी, थकान या अस्वस्थ महसूस करना। संदिग्ध या पुष्ट केस के साथ अंतिम संपर्क की तारीख से 14 दिनों के लिए सुशीला हर दिन इस संपर्क के स्पर्श में रहती है। यदि संपर्क में 14 दिनों तक कोई लक्षण नहीं दिखाई देते हैं तो उन्हें COVID-19 होने का कोई खतरा नहीं है और वे अपने सेल्फ क्वारंटीन को समाप्त कर सकते हैं। पर यह महत्वपूर्ण है कि निम्न क्रियाओं द्वारा वे अपने और अपने समुदाय की रक्षा करते रहें। कम से कम 20 सेकंड के लिए साबुन और पानी से अपने हाथ धोना, एक या दो मीटर की शारीरिक दूरी बनाए रखना और यदि आवश्यक हो तो सार्वजनिक स्थानों पर फेस मास्क पहनना।